हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे।
मुझे पूरे रिडक्शन
गाइज हम लोग आज डिस्कस करने वाले MHT CET, जो भी बेसिकली हम लोग यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट जो केमिस्ट्री सब्जेक्ट है उसके बारे में you know एक स्ट्रेटेजी रेडी करने वाले कि एग्जैक्टली
एप्लीकेशन फॉर्मूले में भेज रहा हूँ ऑलरेडी भेज देता हूँ। हाँ चारों फंक्शन है, टर्म गामा फंक्शन, डबल इंटीग्रेशन, रेक्टिफिकेशन, रिडक्शन फार्मूला, सीवी और एमआई। और एक एक और है एरर फंक्शन, वो भेजा।
आपको कौन से पर्टिकुलर स्टैंडर्ड पे कितना फोकस करना है। ठीक है, अब इसका आपको पता ही होगा बच्चों, केमिस्ट्री में स्पेशली MHT CET के कितने मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, आपको मिल जाएंगे टोटल 50 मार्क्स के क्वेश्चंस।
रिडक्शन, हाँ रिडक्शन भेजा हूँ।
ठीक है, 50 मार्क्स के क्वेश्चंस, राइट।
हाँ
अब 50 मार्क्स के क्वेश्चन बट ऑब्वियस सारे एमसीक्यू बेसिस पे हो गए और हर एक का you know एक मार्क का वेटेज रहेगा।
जी।
Okay, each question do have a you know a weightage of 1 mark.
हाँ हाँ।
यहाँ पे कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है दोस्तों।
जी।
अब बच्चों ये क्वेश्चन ये है कि इसमें 50 मार्क्स में से आपको 11th standard के सिलेबस से कितने क्वेश्चंस आएंगे एंड 12th standard के सिलेबस से कितने क्वेश्चंस आएंगे।
जी।
ओके, तो देखो बच्चों 11th standard से आपको 20% ऑफ the you know questions आएंगे एंड then 80% आपका जो सिलेबस है, I mean to से वेटेज है, वो कैरी करेगा 12th standard. यानी मार्क्स वाइज अगर मैं कहूँ तो से 10 मार्क्स आपका स्टैंडर्ड 11th you know carry करेगा and then rest of the 40 marks जो आपका 12th standard carry करेगा। ठीक है, 12th standard में कितने चैप्टर्स है? टोटल 16 चैप्टर। तो 16 के 16 चैप्टर आपको अच्छे से लर्न करने होंगे टू गेट that 40 marks. ठीक है, right. And then over here 10 marks में आपको जो 16 चैप्टर 11th standard में भी है, बट 9 चैप्टर्स है आपको you know MHT CET के सिलेबस 11th standard के चैप्टर्स। ठीक है, 9 चैप्टर्स टोटल मिलेंगे, जैसे कि some basic concept of chemistry है, केमिकल बॉन्डिंग है, स्ट्रक्चर ऑफ एटम है, राइट, हाइड्रोकार्बन हो गया, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री हो गया। ठीक है, तो ऐसे ऐसे सब टोटल 9 चैप्टर्स हो बच्चों। तो 9 चैप्टर्स में से कुछ 10 क्वेश्चंस आपको आएंगे। बेसिकली आप रैंडमली आप देख लो तो हर एक चैप्टर का एक एक क्वेश्चन 11th standard से रहेगा जरूर। एंड then यहाँ पे 16 चैप्टर में से आपको you know 40 mark के क्वेश्चंस आएंगे, max to max 3 to 4 questions in each marks, each chapter of 12th standard। ठीक है गाइस, तो इस तरह से आपको एग्जैक्टली अगर आइडिया है कि कितने मार्क का क्वेश्चन आता है for how many, what is the weightage of that single question. ठीक है, इवन 11th standard का क्या एग्जैक्टली uh, से वेटेज रहेगा, 12th standard का क्या वेटेज रहेगा, अगर आप ये है तो आप प्रॉपरली रोड मैप रेडी कर सकते हैं दोस्तों। तो होपफुली गाइस ये आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको हेल्प करेगी कि आप MHT CET को किस तरह से आप you know preparation के लिए रखते हैं। एंड गाइज ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ न्यू uh, वीडियो में हम लोग ज़रूर मिलेंगे। तब तक bye bye and take care.